Hello दोस्तों, शाहरुख खान की film डंकी को प्रभास की सलार मूवी से क्लैश करना भारी नुकसान पहुंचा रहा है और यही एकमात्र वजह है कि शाहरुख खान की डंकी मूवी की रफ्तार एकदम धीमे हो गई है। लेकिन बढ़ती ठंड में film की कमाई की रफ्तार ने बड़ी तेज़ी से गुलाटी मारी है और film की कमाई के कलेक्शन में काफ़ी गिरावट देखने को मिल रहा है। सैकनीलक की रिपोर्ट के मुताबिक इस film ने पहली जनवरी को अच्छी कमाई की और इस film का कलेक्शन उस दिन नौ करोड़ पाँच लाख रुपए रहा, जबकि तीसरे दिन जबकि तेरहवें दिन मंगलवार को film की कमाई में संतावन परसेंट की गिरावट देखने को मिली और उस दिन film की कमाई तीन करोड़ पचासी लाख रुपए हुई। लेकिन यह आंकड़ा बुधवार को और भी हैरान करने वाला हो गया, क्योंकि इस दिन चौ मतलब चौदहवें दिन film की कमाई महज तीन करोड़ पच्चीस लाख की रुपए की हुई, जिस कारण film का इंडिया में कुल कलेक्शन दो सौ तीन करोड़ सत्तासी लाख रुपए पहुंच गया। बात करें film के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की तो film ने चार सौ छः करोड़ पैंसठ लाख की कमाई कर डाली है। इस film ने चौदहवें दिन विदेशी बॉक्स ऑफिस पर film का कलेक्शन एक सौ बासठ करोड़ रुपए रहा, जबकि देश में ग्रास कलेक्शन दो सौ चौवालीस करोड़ पैंसठ लाख के पास पहुंच गया है। बात करें सलार मूवी के box office collection की तो film ने तेरहवें दिन भारत में लगभग बारह करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई कर ली है। इसी के साथ भारत में film की कुल कमाई लगभग तीन सौ छिहत्तर करोड़ पहुंच चुकी है। वहीं दुनिया भर में film कमाई के मामले में सात सौ करोड़ का आंकड़ा छूने से बस थोड़ा ही दूर है। Film का कलेक्शन अगर इसी तरह बढ़ता रहा तो बहुत जल्द सालार सात सौ करोड़ का आंकड़ा भी छू लेगी, जिसके बाद सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय film का रिकॉर्ड इसके नाम होगा। कमाई के मामले में film ने एक हाई बेंचमार्क सेट कर दिया है। इस film के कलेक्शन का रिकॉर्ड तोड़ना या बराबरी करना किसी भी film के लिए मुश्किल हो मुश्किल होने वाला है। धन्यवाद।